नमस्कार दोस्तों, बिहार में जमीन सर्वे आप लोगाँ पर शुरू हो चुका है और सर्वे के लिए आप लोगाँ पर बनसबली है वो आप लोगाँ पर बना कर देना होगा और इसके लिए एक बहुती बड़ी अब्रेट आई हुई थी कि अब आप लोग छोई घर बेठे अपना जो बनसबली यह उसको आप बना सकते हैं यानि कि खुझ से बनसबली बना कर जो दिजेगा वो बनसबली भी आप लोग कहाँ पर मान ने होगा और उसके आधार पे भी आप लोका जो सर्वे है वहापे गंपलीट कर दिया जाएगा तो आज मैं आप लोको दिखाने बाला हूँ कि आपको जो है घर बेटे किस तरीके से अपना बंसाबली बनाना है किनका किनका आप लोगको signature लगाना है किस तरीके से पूरा आप लोगको एक साधे page पे अपना जो बंसाबली है वो लिखना है सब कुछ मैं आप लोगको जोई live लिख करे हाँ पे दिखाने बाला हूँ तो आपको कहीं भी भटकना नहीं होगा ये बंसाबली आप खुद से बनाईएगा आपको सरपंच के पास जाने के आप सकता नहीं है खुद से बना कर सरवे में आप जमा कर दीजिए आप लोगको आप सरवे हो जाएगा कोई भी दिक्कत है आप नहीं होने बाला है ताकि आपको हर एक update जो है वो सबसे पहले मिल सके और जो भी paper cutting होता है जो भी notice होता है वो सब आप लोग को telegram और worship channel में मिल जाता है तो ज़रूर आप लोग आप जोएन हो जाएए चले मैं आप लोगों पर दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप लोगों आप बनसावली बनेगा और खुद से अपना जो बनसावली है वो किस तरीके से आप लोगों आप लोगों पर बनाना है तो अब बनसावली बनाने के लिए आपको करना क्या है सबसे पहले आप लोगों गुछ इस तरीके से फर्डादा का नाम आप लोगा पर लिखना हो, फिर यहां पर आपके जो दादाजी वोंगे, यानि की दादा और जो चचेरे दादा होंगे, उनका नाम है आपके लिखना है, और यहां पर उसके बाद आपके जो पिता जी होंगे, साथ में आपके जो यहाँ पर चाचा होंगे यानि कि कुछ इस तरीके से जो चाचा होंगे उनका नाम आप लोग लिखना है फिर उनके जो बेटे होंगे उनका नाम यहाँ पर लिखना है भाई आपके होंगे उनका नाम आप लोग लिखना है मान लिए आपके जो परदादा है उनका नाम राम सिंग है कुछ इस तरीके से राम सिंग यहाँ पर जो है उनका नाम है तो इस तरीके से आप लोगो सबसे पहले राम सिंग लिखना है अब राम सिंग के कितने बेटे हैं यानि कि आपके दादा जी जो है कितने भाई हैं तो म आपके दादा होगे, एक आपके जो है चछचेरे दादा होगे, तो до आप जो कहा पर होगे, अब उसके बाद उनके जो है कौन बेटे हैं, मालीजी आपके जो है insyaam singsind कि कितने बेटे हैं वो आप जो है बताना है, याई कि आपके जो यहाँ पर स्याम सिंग है उनके तिन बेटे हैं अब यहाँ पर आपके पिताजी का नाम क्या है वो आप लुकाँ पर बताना है तो यह मालीजी आपके चाचा होगे गोपाल और बंटी जो है आपके चाचा है और राहुल जो है यह आपके पिताजी है तो राहुल सिंग के जो है दो बेटे हैं, एक रोहन, कुछ इस तरीके से रोहन सिंग और एक जो है सोहन सिंग, सोहन सिंग यहाँ पर जो है दो बेटे होगे, तो यह जो है दो बेटे होगे, तो एक जो है आपके भाई होगे, एक जो है आप होगे, रोहन माल लिजे हैं पर आवेदन करते हैं, तो तो आप इसी हिसाब से आप लोग को आप जो बंसा बली है, वो आप लोग को आप बनाना है, तो सबसे पहले करना क्या है, इसको आप लोग को आप साइड करना है, इसी के हिसाब से हम बंसा बली बनाएंगे, तो सबसे पहले बंसा बली बनाने के लिए आप लोग को एक अलग पेज लेना है और पूरा white पेज यहाँ पे लिजेगा तो आप यहाँ पे सादा पेज है इसमें सबसे पहले करना क्या है आप लोग को बंसा बली यहाँ पे बंसा बली आप लोग को लिखना है बंसा बली लिखने के बाद यहाँ पे लाइन देना है अब यहाँ पे इस और Mohan Singh, दो ही बेटे हैं, तो हैं पर कुछ इस तरीके से एक लाइन देंगे, और यहां पर एक लाइन कुछ इस तरीके से देंगे, अगर तिन बेटे रहेंगे तो बीच में भी एक लाइन आप दे सकते हैं, कोई भी दिकत नहीं है, चार है तो चार लाइन यहां पर है, अब यह दो बेटे होगे, राम सिंगे, अब इनके नीचे आप लोगो जाना है, कि आपके जो पिता जी और चाचा जी हैं, उनका नाम लिखना है, तो आपके जो दादा होगे, वो स्याम सिंग होगे, आपके दादा जो है स्याम सिंग है, तो स्याम सिंगे कितने बेटे यहां पर पूरा आप लोगो को नाम लिखना है यानि कि आपना टाइटल के साथ है आप लोगो को लिखना है यहां पर गोपाल और सिंग यहां पर लिखेंगे फिर अगले बंटी है बंटी सिंग यहां पर लिखेंगे कुछ इस तरीके से तो यहां पर स्याम सिंग के तीन बे बेटे हैं और यह जोई दोनों आपके चाचा हैं तो अब आपको करना क्या है। राहुल सिंग के नीचे आप लोग आप निचे से आना है दो depth ले जाना है। एक यहाँ बना देना है। तो रहुल सिंग Скहा नाम आप लोग लिख़ना है, रोहन, सिंह यहाँ पर जो ही लिखेंगे, फिर यहाँ पर जो ही सोहन, तो सोहन सिंह लिखेंगे, सोहन सिंह यहाँ पर जो ही हम लिख देंगे, तो यहाँ पर देखिए, यह दो बेटे होगे, अब इसमें जो है आवेधन करता का होने हैं, तो माल दिजे कि जो रोहन सिंह है, यहां पर आवेधन कर रहे हैं, यह अपना बंसावली बना रहे हैं, तो आपको जोई नीचे आना है, इनके नीचे आप लोग को कुछ इस तरीके से देना है, और यहां पर आप लोग को लिखना है, आवेधन, आवेधन, यहां पर आप लोग को लिख देना है, उसके बाद य यहाँ पर जो सोहन सिंग है इनसे भी आप लोगों पर सिंगनेचर लेना है यानि कि अपने जो भाई होंगे उनसे आप लोगों सिंगनेचर लेना है एक भाई है दो भाई है तिन भाई है जो भी रहेंगे उनसे अपना जो सिंगनेचर है वो आप लोगों पर करवा लेना है उसके पार माद लिजीए आपके जो ये पिता जी नहीं रहें, लेकिन आपके चाचा जी हाँ पर जिंदा हैं, जिसे कि गोपाल सिंग ये फिर बंपी सिंग दोनों में से जुका है बस यसी बंसावली को आप लोगो को आप पे जा कर जमा कर देना है कुछ भी आपको नहीं करना है यहांपे लेकОर दहान कर नीचे आप जाएगा उनके बेटे का नाम लिखिएगा ऊंपर इस तरीके से आप यहां पे कर सकते हैं कोई भी दिखकत नहीं है लेकिन यहां पे शिंगल सिंगल बंसावली जमा हो राई तो खुच्ष से बनाकर कर देने वादी में जो सिंगल इसी तरीके से आपको बनाना है ज्यादा कुछ लोग डीटेल है आं पर इस칩니다 वो आप लोगों पर दिना होगा, तो इस तरीके से आप लोगों पर बंसावली बनाना है, मैंने लाइब आप लोगों पर बना कर दिखा दिया है, तो लाइब मैंने आप लोगों सब कुछ दिखा दिया है कि किस तरीके से आप लोगों का बंसावली बनेगा, और इस तरीके स सकते हैं और आपका लिए उस सर्वेय वहाँ पर कंपलीट हो जाएगा आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसना हुआ अगर ये वीडियो पसना है लाइक के सब्सक्राइब को जमाल चैनल को साथ ही सब्सक्राइब को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तो तक लिए धन्यबाद